Hello students, welcome to my channel Mathematics Studies. आज हम B A B S C six semester की book real and complex analysis के चैप्टर नंबर फाइव एक्सरसाइज 5.1 का lecture फोर्थ देखेंगे। तो आप पहले lecture थ्री देख के आए होंगे, उससे रिलेटेड कंसेप्ट होगा एग्जाम्पल्स के अंदर। एक बस जो lecture थ्री में हमने कुछ एग्जाम्पल्स किए थे उनसे रिलेटेड एक आध एग्जाम्पल के अंदर कंसेप्ट यूज़ होगा। तो आप पहले अगर पहले वाला देख के आए होंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ओके, तो आज का हमारा मेन कंसेप्ट क्या है, डिफरेंशिएबिलिटी। ठीक है, डिफरेंशिएबिलिटी हम पढ़ेंगे क्योंकि चैप्टर का नाम कॉम्प्लेक्स फंक्शन है, तो हम कॉम्प्लेक्स फंक्शन में ही डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ेंगे। उससे पहले हम हमेशा, जैसे कि मैं आपको रियल सिस्टम से कनेक्ट करवाती हूँ क्योंकि हमें रियल सिस्टम पहले पढ़ रखा है, तो जो हमारा रियल सिस्टम होता है ना, उसके अंदर डिफरेंशिएबिलिटी हमारी क्या होती थी, रियल सिस्टम। पहले रियल सिस्टम के लिए बात करेंगे। In real system, real system में हमारा डिफरेंशिएशन किस तरीके से होता था, हम इस तरीके से डिफाइन करते थे, F dash A equal to limit x tend to A F of x minus F of A upon x minus A. ठीक है, इस तरीके से ही हम करते थे। डेफिनेशन हमारी होती थी कि डेरिवेटिव है ना, जो डिफरेंशिएबिलिटी मतलब डिफरेंशिएशन मतलब कि डेरिवेटिव, जो हमारा डेरिवेटिव वो किसके इक्वल होता है, limit x tend to A, जो ये होता था उसकी तरफ टेंड करेगा, F of x minus F of A ऊपर। ठीक है, ये होता था। हमने उसमें दो चीज़ पढ़ी थी, एक तो हमारा होता था राइट हैंड डेरिवेटिव, एक हमारा होता था लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। जैसे राइट हैंड डेरिवेटिव में क्या होता था, एक्स की जगह ए प्लस एच आ जाता था, लेफ्ट हैंड में क्या आ जाता है, एक्स की जगह ए माइनस एच। हम फिर क्या करते, जैसे एक्स टेंड टू ए है, अगर यहाँ पे एक्स मेरा ए हो गया तो ए से ए कैंसिल, तो एच टेंड टू ज़ीरो हो जाएगा। तो उस केस में हमारा क्या हो जाता था, limit h tends to zero F of A plus h minus F of A upon में एक्स की जगह A plus h minus of A, तो कैंसिल हो गया, तो क्या आ गया एच। ठीक है, F of A plus h minus F of A upon h, इस तरीके से हो जाता था। सिमिलर अगर हमारा लेफ्ट डेरिवेटिव होता था तो limit h tends to zero F of A minus h minus F of A upon क्या होता था, A minus h minus of A, वो कैंसिल, तो यहाँ पे ही आ जाता था माइनस ऑफ एच। ठीक है, तो ये होता था हमारा डिफरेंशिएशन जो रियल पार्ट के अंदर होता है, जो हमने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा था। अब है हमारा कॉम्प्लेक्स फंक्शन। कॉम्प्लेक्स फंक्शन मतलब कॉम्प्लेक्स सिस्टम के अंदर क्या होगा, in complex system, complex system में हमारा क्या होगा, वही डेरिवेटिव ही करना है हमें। किस तरीके से होगा, जैसे यहाँ पे हमने कोई भी आर्बिट्रेरी कांस्टेंट ए टाइप का ले रखा था, यहाँ पे हम जेड टाइप का ले सकते हैं, जेड नोट टाइप का। जैसे हम यहाँ पे एक्स लेते थे, यहाँ पे हम जेड ले लेंगे, है ना।
इस तरीके से हम कर सकते हैं कि एफ डैश जेड नोट हमारे किसके इक्वल होगा, limit z tends to z naught f of z minus f of z naught upon z minus z naught. ठीक है, अगर हम क्या करें यहाँ पे, यहाँ पे जिस तरीके से हमने यहाँ पे किया था इसी तरीके से हम यहाँ पे भी कर सकते हैं। जेड की जगह z naught plus delta Z है, जैसे इसमें एच लिया था वैसे डेल्टा जेड ले लिया। ठीक है, अब मेन कंसेप्ट हमारा ये हमने पहले पढ़ रखा था जो वो कर लिया। अब है एफ डैश जेड नोट हमारे इसके इक्वल होगा limit z tends to z naught f of z minus f of z naught upon z minus z naught. अगर हमारा ये इस तरीके से हमने ले लिया है तो हमारा f of f dash z naught किसके इक्वल आएगा, यहाँ पे अगर मेरा जो जेड है वो z naught plus delta Z है तो हमारा जो डेल्टा ऑफ जेड होगा वो ज़ीरो की तरफ टेंड करेगा और हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा f of z naught plus delta z minus of f of z naught, और जेड की जगह भी z naught plus delta z minus z naught तो उससे कैंसिल हो जाएगा। तो हमारा क्या बन जाएगा लिमिट डेल्टा जेड टेंस, जैसे यहाँ पे limit h tends to zero हो गई थी, सिमिलर यहाँ पे delta z tends to zero हो जाएगा क्योंकि एच हमारे इसी तरीके का तो हमने लिया है यहाँ पे, है ना। तो हमारा ये हो जाएगा, जैसे मैं जेड की जगह यहाँ पे जेड नोट रखूँ तो ये कैंसिल हो गया, तो डेल्टा जेड जीरो की तरफ टेंड हो गया, है ना। तो हमारा फिर यहाँ पे क्या होगा f of z naught plus delta z minus f of z naught upon delta of z. तो ये हो गई हमारी डिफरेंशिएशन की कॉम्प्लेक्स सिस्टम के अंदर डेफिनेशन। इस तरीके की डेफिनेशन का हम डायरेक्ट क्वेश्चंस के अंदर यूज़ करेंगे कि f dash z naught equal to limit delta z tends to zero f of z naught plus delta z minus of f of z naught upon delta z. ठीक है, तो आपको बस ये आना चाहिए अच्छे से, इसका हम क्वेश्चन के अंदर अच्छे से यूज़ कर लेंगे। क्वेश्चन है find f dash z where f of z equal to ये। ठीक है, एक बार तो हम नॉर्मल तरीके से निकाल लेंगे इसका आंसर एफ डैश जेड का, जो मैंने अभी सिखाया इस तरीके से। ठीक है, एक हम डेफिनेशन के अकॉर्डिंग निकालेंगे एप्सिलॉन डेल्टा मेथड से, इसकी मतलब डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हम किस तरीके से इसका यूज़ कर सकते हैं डिफरेंशिएबिलिटी वाली डेफिनेशन के अकॉर्डिंग। ठीक है, एक हम वो भी देखेंगे, वो डेफिनेशन मैंने आपको यहाँ पे नहीं बताया, डायरेक्ट हम क्वेश्चन में देखेंगे वो डेफिनेशन किस तरीके की होगी। ठीक है, पहले हम एफ डैश जेड निकालेंगे इस वाले मेथड से, जो कि क्या होगा, यहाँ पे जेड है बस, अगर जेड है तो यहाँ पे जेड नोट की जगह जेड आएगा, तो f of z plus z naught, sorry f of z plus delta z minus f of z upon delta z, इस तरीके से हो जाएगा। ठीक है, तो limit delta z tends to zero f of z plus delta z minus f of z upon delta z किसके इक्वल है, ये एफ डैश जेड निकालना था तो इसकी वैल्यू हमने ये लिख ली यहाँ पे। ठीक है, अब हमारा अगर हमें f of z plus delta z निकालना है तो किस तरीके से निकलेगी ये टर्म हमारी, इसके अंदर बस जेड की जगह z plus delta z put कर दें तो ये आएगा हमारा जेड प्लस डेल्टा जेड की पावर Z plus delta Z की power three plus two into Z की जगह जेड प्लस डेल्टा जेड का स्क्वायर प्लस आयोटा, ठीक है, ये ख़त्म हो गया। माइनस ऑफ एफ जेड, ये एफ जेड ही है तो जेड की क्यूब प्लस टू जेड का स्क्वायर प्लस आयोटा अपॉन में है नीचे delta of Z. हाँ, limit delta Z tends to zero, cube open करेंगे, जेड का क्यूब प्लस डेल्टा जेड का cube plus three Z delta Z into Z plus delta Z, rule के अकॉर्डिंग ओपन किया है, प्लस इसको जेड का स्क्वायर डेल्टा ऑफ जेड का square plus two Z delta Z, ये हो गया। उसके बाद प्लस में आयोटा माइनस में जेड की क्यूब, इसको साथ में कर लेते हैं open, minus of two Z का square minus of iota, Z की क्यूब से जेड की क्यूब कैंसिल और हमारा आयोटा से आयोटा कैंसिल, ठीक है, ये टर्म इस तरीके से आ गई। अब हम इसको ओपन कर लेंगे, यहाँ पे ये लिखेंगे नेक्स्ट पेज पे डेल्टा ऑफ जेड की क्यूब, बाय में डेल्टा जेड भी आएगा, माइनस नेक्स्ट पेज लिखेंगे डेल्टा ऑफ जेड की cube plus three Z square delta Z plus three Z delta Z का square plus two Z square plus two delta Z का स्क्वायर प्लस टू टू ज़ा फोर जेड डेल्टा टू टू ज़ा four Z delta Z minus of two Z square और अपॉन में डेल्टा जेड। तो ये आ गया। अब उसके बाद टू जेड स्क्वायर और टू जेड स्क्वायर कैंसिल हो गए, तो हमारे पास ये टर्म बन गई। अब जो डेल्टा जेड वो हर एक के मतलब इसके बारे में अलग से, इसके बारे में अलग से, इस तरीके से हम लिख लेंगे। तो अगर हम इस तरीके से लिखेंगे तो वो कैंसिल हो जाएगा एक डेल्टा, तो यहाँ पे बचेगा डेल्टा जेड का स्क्वायर, ये कैंसिल हो जाएगा तो ये बचेगा थ्री जेड का स्क्वायर, ये हमारे एक कैंसिल हो जाएगा तो एक बचेगा three of Z delta of Z, ये एक कैंसिल हो जाएगा टू ऑफ डेल्टा जेड, ये एक कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा फोर ऑफ जेड, ठीक है। उसके बाद अब क्या limit delta Z tends to zero, तो इनकी जगह ज़ीरो रखेंगे तो ये भी ज़ीरो, ये भी ज़ीरो और ये भी ज़ीरो, बचा क्या हमारा थ्री ऑफ जेड का स्क्वायर प्लस में फोर जेड, ये हमारा आ गया इसका आंसर, ठीक है। ये आया हमारा नॉर्मल मेथड से जो हमने अभी ये वाला किया है। अब बात आई अगर हमें मतलब अभी इस क्वेश्चन में तो सिर्फ ये बोल दिया कि find the F dash Z, तो यहाँ तक भी कर देंगे तो भी दिक्कत नहीं है, लेकिन क्वेश्चन में अगर ये बोल दिया कि find F dash Z using epsilon delta method, तो आपको यही करके आना पड़ेगा, मस्ट है कि आप यही करें जो अभी हम करेंगे, ठीक है। क्या है हमारा ये बाय एप्सिलॉन डेल्टा मेथड हम किस तरीके से ये करेंगे, ठीक है। तो अब हम इसको उस तरीके से करेंगे जैसे मैंने अभी आपको लास्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर थ्री करवाया था, उससे रिलेटेड है ये वाला कंसेप्ट। तो पहले लेक्चर थ्री का वो करके आना सारा, फिर ये अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। हम क्या लेते थे, जैसे हमारी एप्सिलॉन डेल्टा वाली कोई भी डेफिनेशन होती थी उसके लिए हम सबसे पहले क्या लेते हैं, उसके लिए हम सबसे पहले लेते हैं एप्सिलॉन ग्रेटर देन ज़ीरो कोई भी गिवन नंबर, और उसके लिए हम क्या निकालते हैं, डेल्टा ग्रेटर देन ज़ीरो हम निकालते हैं।
Let epsilon greater than zero be any given number, ठीक है, हमने निकाल लिया। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, किस तरीके से निकालेंगे, हमारा जो एफ डैश जेड है वो इसके इक्वल है, हमारा किसके इक्वल है, ये वाली term f of z plus delta z minus f of z upon delta z और limit delta z tends to zero, ठीक है। अब जो ये टर्म है, ठीक है, अगर हम इसकी डेफिनेशन बनाएंगे तो वो इधर आ जाएगी, माइनस हो जाएगी, मोड किससे लेस देन होगा, एप्सिलॉन से लेस देन होगा। जब कब होगा हमारा मोड लेस देन एप्सिलॉन, जब हमारा इन देखो ये जेड प्लस डेल्टा जेड और ये क्या है, जेड है, ठीक है, तो कब होगा ये एप्सिलॉन से कम, जब इन दोनों में किस चीज़ का difference, delta Z less than होगा डेल, डेल से, ठीक है। तो ये होती है हमारी डिफरेंशिएबिलिटी की एप्सिलॉन डेल्टा मेथड की डेफिनेशन कि ये फंक्शन था हमारा इसके इक्वल इधर आएगा तो माइनस में आ जाएगा, वो टर्म होगी लेस देन एप्सिलॉन। कब होगी, जब हमारा डेल्टा जेड लेस देन होगा डेल्टा से, whenever delta z less than del, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, ये वाली टर्म को लेके चलेंगे, ठीक है। अब हम इस वाली टर्म को लेके चलेंगे, मोड में ये पहले ये बाद में आ सकती है, ये पहले ये बाद में आ सकती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये पहले लेते हैं, ये बाद में लेते हैं। अगर हम कंसेप्ट के अकॉर्डिंग जाए तो इसमें तो क्या होगा हमारा f of z plus delta z minus f of z upon में delta of z minus f dash z, ठीक है, तो ये हो गया। उसके बाद क्या है, एफ डैश जेड हमने क्या किया है यहाँ पे अभी निकाला था ये वाला, ठीक है, और हमने ये वाली टर्म भी निकाल रखी है, मतलब ये वाली टर्म तब तक है जब तक हमने डेल्टा जेड ज़ीरो नहीं किया था पुट, तो ये टर्म मतलब ये वाली जिसमें हमने डेल्टा जेड पुट नहीं किया अभी तक, मतलब हमारी एक तो ये वाली टर्म हमें यूज़ करनी है, यहाँ पे ये यही वाली टर्म होगी क्योंकि जब हम इस, इसी को तो सॉल्व करके आए थे, ठीक है, तो वो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे इस तरीके से टर्म हो जाएंगी, ये इनको आगे पीछे रीअरेंज करके लिख रही हूँ मैं, three z square plus four z plus three z delta z plus two delta z और क्या बच गया, ये बच गया प्लस में डेल्टा ऑफ जेड का स्क्वायर माइनस में एफ डैश जेड, हमारी आंसर ही आ रखा है हमारा, ये जो हमने निकाला वो एफ डैश जेड ही तो निकाल रखा है, ये क्या है three z square minus of four z, three z square से ये वाली टर्म कैंसिल होगी तो आ गया three z delta of z plus two delta of z plus में डेल्टा जेड का स्क्वायर, ठीक है। अब क्या है इसके अंदर से हमारा जो डेल्टा ऑफ जेड है वो कॉमन आ रहा है, तो हम इस तरीके से इसको लिख सकते हैं delta of z three z delta of z सॉरी ये तो कॉमन ले लिया, प्लस में टू प्लस में डेल्टा ऑफ जेड, इस तरीके से हमारी ये टर्म आ गई, ठीक है। आना क्या चाहिए था कि जो ये टर्म है ना, सिर्फ और सिर्फ ये टर्म बचनी चाहिए थी, लेकिन साथ में बच गया क्या, ये भी बच गया। जैसे कि मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था, इस तरीके के क्वेश्चन में अगर हमारी सिर्फ और सिर्फ हमें बचाना जो और उसके अलावा भी कुछ बच जाए तो हम क्या करते हैं, इस वाली टर्म को अपनी मर्जी से लेस देन वन ले लेते हैं और फिर इसको इस तरीके का बनाते हैं कि इसमें डेल्टा जेड टाइप का यूज़ हो जाए, है ना। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे let us take, या फिर हम बोल सकते हैं कि हमने रिस्ट्रिक्ट किया इस वैल्यू को, डेल्टा ऑफ जेड को लेस देन वन ले लिया। अब जो ये टर्म है उस, उसके अंदर इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। ये कंसेप्ट काफ़ी जगह यूज़ हो चुका है अब तो। क्या three z plus two plus delta of z, ठीक है, हमारा ये आ गया यहाँ से। उसके बाद हमने क्या करना है, इसके मोड को ओपन कर देना। वो किस तरीके से ओपन होगा, इस तरीके से less than equal to three, मतलब मोड को अलग अलग से ले लेंगे और फिर ये हमें पता है यही होती है मोड की प्रॉपर्टी, और मोड ऑफ टू तो टू ही होएगा, प्लस में डेल्टा ऑफ जेड हमारा ये आ गया, ठीक है। अब देखो जो डेल्टा ऑफ जेड है ना वो लेस देन वन है, तो यहाँ पे लेस देन आ जाएगा, तो three of mod z two plus one, तो क्या हो गया, ये थ्री ही हो गया। तो ये क्या आ गया एक तरीके से three of mod z plus में थ्री, ठीक है। थ्री कॉमन ले लो, मोड ऑफ जेड प्लस में वन हमारा ये आ गया यहाँ से। तो हमारा क्या आ गया, three z plus two plus delta of z less than three of mod z plus में वन आ गया, ठीक है। अब हमारी जो आ गई वैल्यू ये आ, ये वाली वैल्यू आ गई। अब उसके बाद हमारा क्या होता है, हमें मिल गया हमारा, इसकी जगह हम ये वाली वैल्यू रख सकते हैं ना, इसकी जगह हम ये वाली वैल्यू रख सकते हैं, तो रख दो एक बार के लिए इसकी जगह ये वैल्यू, तो ये हो गया हमारा three of mod z plus one, ठीक है। ये वाली वैल्यू हम किससे लेस देन लेके चलते हैं, एप्सिलॉन से, तो ये भी हमारा क्या आ गया लेस देन ऑफ एप्सिलॉन, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से डेल्टा ऑफ जेड की वैल्यू निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगी, less than of epsilon upon three of mod z plus one, ठीक है। अब और ये फिर हम क्या कर देते हैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, तो इसको चूज़ करवा देते हैं डेल्टा। लेकिन हमारी यहाँ पे दो कंडीशंस बन गई हैं डेल्टा ऑफ जेड की, कि वो लेस देन वन भी है और वो less than epsilon upon three into mod of z plus one भी है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं फिर इन दोनों के अंदर से चूज़ करवा लेते हैं मिनिमम वैल्यू। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, delta is equal to minimum of one and three of mod of z plus one, ठीक है। इस तरीके से ही करते हैं। तो ये हमारी किसके अकॉर्डिंग हो गई डेफिनेशन, एप्सिलॉन डेल्टा, मतलब हम ये वाली टर्म को लेस देन एप्सिलॉन लेके चलते हैं और ये वाली टर्म हमारी, ये वाली जो टर्म आई है इसको सोल्व करने के बाद वो लेस देन डेल्टा आनी चाहिए। लेकिन ये डायरेक्ट डेल्टा से लेस हम कर देते अगर सिर्फ और सिर्फ हमारा ये आ जाता, लेकिन इसके साथ में कुछ और भी आ गया, तो उसको सेटिस्फाई कराने के लिए हम अनदर कंडीशंस लेके चलते हैं कि इसको लेस देन वन लेके चलते हैं। फिर इसको इस तरीके से बना लिया हमने और इसको इसके अंदर यूज़ कर लिया, फिर इसकी वैल्यू आगे इसमें पुट कर दी, फिर हमारा ये आ गया। अगर ये चीज़ लेस देन एप्सिलॉन तो ये चीज़ भी लेस देन एप्सिलॉन, क्योंकि ये तो इसके इक्वल ही है, तो ये लेस देन एप्सिलॉन था, फिर डेल्टा जेड हमारे इससे लेस आ गया, एक तो डेल्टा जेड हमारा लेस देन वन था और एक इससे लेस देन था, तो हमने क्या किया, इन दोनों में से मिनिमम वैल्यू को सिलेक्ट कर लिया। मिनिमम वैल्यू सिलेक्ट करने के बाद ये हमारे इस तरीके से होगा। अगर आपने पिछले लेक्चर्स देख रखे हैं ना तो फिर आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल ईजी लगेगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। देखो नेक्स्ट में वही एफ ऑफ जेड दे रखा है आपका। Next example, example number tenth है, z is equal to minus one पे हमें वैल्यू निकालनी, नॉर्मल सा है जो हमें ये वाला फॉर्मूला नहीं किया था, ये वाला यहाँ पे जेड नोट की जगह माइनस ऑफ वन दे रखा है, तो क्या होगा f dash of minus one equal to limit delta z tends to zero f of minus one plus delta z minus f of minus one upon में डेल्टा जेड हो जाएगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे यही लिखेंगे, इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा कि f dash of minus one equals to limit delta z tends to zero f of minus one plus delta z minus f of minus one upon में डेल्टा ऑफ जेड। बस तो बिल्कुल ईजी है, कुछ नहीं करना इसके अंदर। क्या हो जाएगा limit delta z tends to zero, ये एफ ऑफ मतलब इसकी जगह जेड की जगह minus one plus delta z रखेंगे तो क्या आएगा यहाँ पे minus one plus delta z का cube minus of two into minus one plus delta z, और इसकी जगह माइनस वन रखेंगे तो रख दो माइनस वन की power three minus of two into minus one minus one की power three that is minus one minus minus plus two minus one कितना हो जाएगा हमारा वन हो जाएगा। तो इसको सोल्व करने के बाद हमारा वन आया अपॉन में delta of z. Limit delta z tends to zero, इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा क्या होगा माइनस वन की cube that is minus of one plus में डेल्टा ऑफ जेड की क्यूब। ठीक है, फिर हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा रूल के अकॉर्डिंग माइनस ऑफ थ्री, मतलब ये वाला माइनस प्रोडक्ट हो जाएगा डेल्टा ऑफ जेड इंटू में हमारा क्या होगा minus of one plus delta z. ठीक है, फिर इसकी प्रोडक्ट करेंगे minus minus plus two minus of two delta z minus one, ये हो गया अपॉन में डेल्टा ऑफ जेड। ठीक है, ये क्या होगा माइनस वन, ये क्या होगा minus one that is minus two और ये प्लस टू, तो ये हमारी टर्म कैंसिल हो गई इस तरीके से। ठीक है, अब limit of delta z tends to zero क्या आ गया डेल्टा जेड की क्यूब प्रोडक्ट करेगा minus minus plus three of delta z minus of three delta z का square minus of two delta z. ठीक है, ये और ये हमारा क्या हो जाएगा वन डेल्टा जेड, तो इसकी जगह मतलब माइनस करके डायरेक्ट लिखते हो यहाँ पे डेल्टा ऑफ जेड आ गया। अब वन में डेल्टा जेड ये इसके बारे में, इसके बारे में, इसके बारे में अलग से, तो limit delta z tends to zero, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा डेल्टा जेड का स्क्वायर जब इसके बारे में होगा, इसमें क्या होगा थ्री ऑफ डेल्टा जेड और ये हमारा हो जाएगा वन। जब इसकी जगह हम जीरो जीरो पुट करेंगे, अगर हम डेल्टा जेड की जगह ज़ीरो पुट करेंगे तो ये भी ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, तो हमारी ये दोनों टर्म हो गई ज़ीरो ज़ीरो और ये क्या बच गया वन, तो आंसर हमारा क्या आ गया यहाँ पे वन।
बिल्कुल सिमिलर एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कि find the derivative of this z equal to two तो सिर्फ यहाँ पे टू ले लेना है और इस तरीके से सोल्व कर देनी है वैल्यू, तो इसका आंसर टेन आ जाएगा। बिल्कुल सिमिलर तरीके से इसी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है ये आपका, इस तरीके से इसमें ये वैल्यू पुट कर देंगे, फिर एलसीएम ले लेंगे, उसके बाद हमारे ये आंसर आ जाएगा वन बाय टू। ओके, जो इसका कंसेप्ट है वो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर करेंगे, जो कि क्वेश्चन ज़्यादा आने के चांस हैं, वो वाला कंसेप्ट हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर करेंगे। जो एग्जांपल इलेवन ट्वेल्थ है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके। Okay, thank you guys for watching my video. Please do like and subscribe to my channel. Thank you so much.